आज मैं आपके साथ प्याच की ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे आप ब्रेकफास्ट लंच या डीनर में ले सकते हो टीफिन में खा सकते हो या फिर सफर में ले जा सकते हो बहुती स्वाधिस्ट और बिल्कुल पेट भरने वाली रेसिपी है आप जरूर से ट्राइ की आलू तो मैंने तो ऊचे के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं आलू तो मैंने ऐहाँ एक बड़े इसका आलू लिया है जाल हैए चाहँए और आलू अड़ा चीछ दूटुझाः का उतना लिया हैं जफने हैं लिफिक यहाँ रहे प्याज डाल बेया हैं तो यहाँ पर देखें, बिल्कुल महीन मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है, कोई भी इसमें बड़े पीस नहीं है, लेकिन फिर भी हम इसे एक बार छान लेंगे इसे मैंने च्छान लिया है, थोड़े पोड़े पीस थे, इसमें उपरी रह गए हैं, तो इसे हटा देते हैं, और अब हम इसमें डाल देंगे मसाले एक चमच में डाल रही हूँ नमक, नमक आप अपने स्वाधू नसार मैनेज कर लीजिए, इसे के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चमच, कुटीवी, लाल मिर्च या पिर चीली फ्लेक्स, इसे के साथ आधी चमच हम यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर डाल देते है क्योंकि मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर का यूज नहीं कर रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर चेली फ्लेक्स और काली मिर्च पाउडर का यूज कर रही हूँ, इसे के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं, एक चमच कसूरी मेथी, और दो चमच में यहाँ पर सफेद ती ली है अब हम इसमें डाल देंगे बहुत सारी बारिक कटिवी धन्या पती अब इन चीजों को बढ़िया से मिक्स कर लेदे हैं अब हम इसमें डाल देते हैं दो पींच हींग एक चोटी चमस तेल ताकि जो नाश्ता है बढ़िया से कृस्पी बने अब इन सबी चीजों को एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब हम यहाँ पर इसका डो लगा कर तयार करेंगे तो डो लगाने के लिए मैं यहाँ पर गेहु के आटे का यूज कर रही हूँ अभी मैंने यहाँ पर एक कप गेहु का आटा लिया है लेकिन गेहु का आटा आप यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके डाले यानि आउशकता अनुसार हमें यहाँ पर आटे का यूज करना है और इस डो को लगाने के लिए हमें यहाँ पर पानी वगीरा कुछ भी नहीं डालना है वसे सारा पेस्ट और आटा जितना इसमें डलता है उतना आपको डालना है आटे के यहाँ पर कोई भी मेजरमेंट नहीं है क्योंकि जितना आपका पेस्ट होगा उसे साब से यहाँ पर गेहु का आटा डलेगा तो से इसे बढ़िया से मिक्स करके हम यहाँ पर इसका टाइट सा डो लगा लेंगे डो टाइट रहेगा ना तो हमारे पूरिया है ना एकदम क्रिस्पी बनेगी चलिए इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि जो डो है बढ़िया से सेट हो जाए चलिए 5 से 7 मिट हो चुके हैं एक बढ़ डो को हम फिर से थोड़ा सा मसल के चिकना कर लेंगे अब इस डो में से हम यहाँ पर लोई बना कर तयार कर लेते हैं तो जिस तरह से हम पूरि के लिए लोई बनाते हैं ना बस उसी साइस की हमें यहाँ पर बनाना है क्योंकि हम भी यहाँ पर इसकी छोटी छोटी पूड़िया ही बेलेंगे तो अब मैं यहाँ पर चकले को तेल लगा के थोड़ा से चिकना कर लेती हूं और अब हम इसे बेलेंगे तो बस जिस तरह से पूड़िया बेलते हैं न बस उसी तरह से हमें यहाँ पर इससे बेलना है मैंने थोड़ी सी पूरिया बना कर तयार कर ली है तो चले पहले इने तल लेते हैं तो गेश चालू करकर तेल को भी मैंने गरम करने रख दिया था तेल हमें यहाँ पर बढ़िया से गरम चाहिए ठंडे तेल में हमें फ्राई नहीं करना है और एक बार में बहुत जादा भी टूल दालना है बस दो से तीन ौह यहाँ पर ढाल देंगी ताकि बढ़िया से फूल सके तो हम है इस थोड़ा सा पूलाना होगा यारनि इस तर से घंपो पूरिया आते जाए तो आप देखिए अूंहुत अंतुं हम ने जो मसाला डालाना है इंसमे तील और किम ने टील औ में जरूर से बताईए और अगर रसीपी पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूलें चले अब बना लेते हैं प्याज के पराथे इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर आटा लगा के तयार कर लेते हैं तो मैंने यहाँ पर दो कप के लिए सबसे हम चले में चले करना कया है के वीज़ि परा आटा लिया है तो आप यहाँ पर बनफोर्त कप मेधा कब दो चोटी चमिट डालेंगे तेल अब हम यहाँ पर पाने डाल के इसका नॉर्मल सा डो लगा के तयार करेंगे तो यहाँ पर देखिए डो मेने बढ़िया से लगा के तयार कर लिया है एक बार इसे अच्छे से मसल के चिकना कर लेते हैं क्योंकि इस पराठे के लिए हमें यहाँ पर बिल्कुल सौफ्टर डो की जौरत है तो चले अब हम क्या करते हैं इसे कवर कर देते हैं और कवर करकर लगबग 10 मिट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे तक कि और भी पढ़िया से सेट हो जाएं जब तक हमें जौरत होगी प्याच की तो मैंने यहाँ पर इस तरह के यह चार प्याच लिये हैं तो बिल्कुल आपके उपर है आप कितने प्याच बनाना चाहते हूं उतने आप इहाँ पर प्याच ले लीजें तो मैं ए यहाँ पर चार लोगों के इस आपर आफ़ी प्याच बणा रही हूं चलिए प्याज तो हमारे यहाँ पर कटकर तयार हो चुके हैं तो अब हम इसे डाल देते हैं किसी बड़े बरतन में अब यह जितने पी प्याज है इन्हें हम खोल लेंगे यानि हमें इनकी लच्छे बना के तयार करना है तो बस इस तरह से आप कुछ देरीने मस लेंगे तो अब यहाँ पर अलग हो जाएंगे तो चलिए चृश चलिए गिश चलू कर और गैस पर एक पैन दबाएं और इसके अंदर डालेंगे एक बड़ा चम तेल पले आदी चम च्वाल जीरा ड़ा लिगे थोड़ी से हम यहाँ पर डाल देते हैं, हिंग-हिंग से बहुत भड़ी असा टेस्ट आएगा इसी के साथ दो हरीमर्च लिए है, जिसे बल्कुल बारीक काटावा है और अब हम यहाँ पर डाल देते हैं क्रश की वी अद्रक, एक इंच अद्रक के टुकड़े को मैंने क्रश कर लिया है इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं सोफ और थोड़ा सा हम यहाँ पर डालेंगे साबुद धनिया दोनों मैंने एक एक चमश लिया है और इने क्रश कर करी हमें लेना है तो सोफ और साबुद्धनी आप जरूर से डाले इसे पराठे का टेस्ट बहुती बढ़िया आता है तो इन सबी चीजों को मैंने थोड़ा से चला लिया है और अब हम यहाँ पर डाल देते हैं प्याच अब प्याच को भी हम एक बार बढ़िया से सभी मसालों में मिक्स कर देंगे तो चले अब हम यहाँ पर कुछ मसाले डाल देते हैं जिसे एक चमश में डाल रही हूं नमक नमक आप यहाँ पर अपने स्वादनों साथ ले लीजे और यसी के साथ हम डाल देते हैं आधी चमश हादी पाउडर अब इन दोनों को भी एक बार बढ़िया से मिक्स कर देंगे और अभी हमें यहाँ पर प्याज को पकाना होगा तो प्याज को पकाने के लिए हम इसे कवर कर देंगे तकि प्याज जो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए प्याज हमें यहाँ पर जलाना बिल्कुल भी नहीं है बस सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे तो इसे कवर करकर गेस का फिल्म लो कर देते हैं उस दिर के बाद आप देखेंगे प्याज यहां पर बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं यह देखिए तो चलिए अब हम यहां पर डाल देते हैं बाकी बचेवे मसाले जैसे एक के लिए हम इसे इसी तरह से चला लेंगे ताकि जो मिर्च और धनिया पाउडर हमने बाद में डाला है यह भी बड़े से फ्राइ हो जाएं लेकिन हलके हातों से चलाएं प्याज टूटन पाएं क्योंकि प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं इसके बाद में यहां पर डाल रही ह लेकिन आप प्याज के हैं इसाब से बेशन डाल लिए कि आपके प्याज कितने ही उतना ही आपको यहां पर बेशन लगेगा अब बेशन को हमें यहां बढ़िया से बूनना होगा बेशन को हमें कच्छा बिलकुल भी नहीं रखना है तो बस मीडियम फ्लेम पे कुछ जर हम बना रहे हूं इसलिए में यहां पर यूज कर रहे हूं आधी चमच अमचूर पाउडर और आधी ही चमच हम यहां पर डाल देते हैं चीनी तो बहुत ज़्यदा चीनी नहीं डाले क्योंकि प्याज में भी मिठास होती है बस इन दोनों चीजों को एक बार बढ़िया से हम मिक यहां बस इसलिए मैं यहां पर डाल दिया है तो अगर आपके पास हो तो डाले नहीं तो कोई बात नहीं बीना इसके भी पराठे बहुत ही टेस्ट लगेंगे डालने के बाद ग्येस प्लेम ऑफ कर देंगे हरे प्याज को हमें यहां पर पकाना बिल्कुल भी नहीं है त्य क्योंकि इसका जो क्रंची टेस्ट है वो पराठे में बहुती बढ़िया लगता है और अब हम यहां पर डाल देंगे धन्या पती गेस का फ्लेम ओफ कर दिया है बस इस फीलिंग को अब हम ठंडा होने देंगे इसके बाद हम पराठों में इसे भरेंगे अगर आप गरम भरें तो यह देखें आटा तो हमारा बिल्कुल बढ़िया से सेट हो चुका है तो चले अब हम यहां पर क्या करते हैं एक लोई बना कर तयार कर लेते हैं तो बस जिस तरह से रोटी के लिए लोई बना रही हूँ बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं बनाए और बहुत ज़्याद करेंगे इसके बाद हम इसे बेलेंगे तो बस रोटी जैसा ही हमें से बनाना है यानि रोटी जितना ही हमें से बढ़ा करना है और उतना ही पतला हमें से रखना है तो फ्रेंट्स इसके पहले भी मैंने आपके साथ कई तरह की पराठी की रेसिपी शेयर की है और आप सभी न पर फिलिंग भरना होगी, तो मसाला पूरी तरह से ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसमें डाल देंगे, दूसे तीन चमज भर कर मसाला, तो मसाला थोड़ा जादा ही रखें, इससे पराठे का टेस्ट बहुत ही बढ़ी आता है, अब इसे थोड़ा सा हम शेप दे देते हैं, यानि जिस शेप में हम इसे बना रहे हैं, न वही शेप हम यहाँ पर दे देंगे, तो यह बिल्कुल आपके उपर है, अगर आप इसे गोल बनाना चाहें, तो गोल भी बना सकते हैं, चोरस बना सकते हों, अब दोनों तरप से इस तरह से उठाते वे, हम इसे फोल्ड कर दे यह दिखें, हलके आथों से थोड़ा सा दबा देते हैं, और इसके उपर ढालेंगे, फिर से सुखा आठा, और अब हम इसे बेल देते हैं, तो हमें इसकी शेप बिल्कुल भी खराब नहीं करना है, इसी शेप में हमें इसे बेलना है, तो चलिए, एक पराठा हमारा यापर बनकर तयार हो चुका है, और तावा भी बढ़िया से गरम हो चुका है, जब यह तावा गरम हो, इसके बाद हमें पराठा डाल देते हैं, गेस का फ्ले मीडियम रखेंगे, और एक तरप से जब यह जैसे ही सीखता है, हम इसकी साइड चेंज कर देंगे, और दोनों तरप स हम यहाँ पर इसी तरह से तेल लगा देते हैं, तो आप देख सकते हैं, कितना बढ़िया से पराठा फूला है, तो थोड़ा सा इसे चम्मत से दपाते वी से क्योंकि जब पराठा फूल जाता है, तो साइड से इसमें कलर नहीं आपाता है, बाकि कच्चा बिल्कुल भी नह से बना के तयार कर लेंगे, तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी, कॉमेंट बॉक्स में जरूर से बताइए, और अगर रेसिपी पसंद आ रही है, तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूले,